पिता से मिला उसके भाई से मिला अस परिवार के साथ हूँ करए। यह आछा और और उनके पड़िवार वालूसे मिले। एक और जहां उन्हें कहा। कि माल्ती के गुनेगार को सजा मिलने चाहिए सक्त से सक्ट सजा मिलने चाहिए तो वहीं एसी घटना को लेकर उन्होंने दुखवेक्त किया बता दें कि मालती काफी फेमस यूट्यूबर बन चुकी थी यूट्यूब पर अपने वीडियो डालते डालते वो इतनी फेमस हो चुकी थी कि उन्हें हर घर में पहचान मिल चुकी थ उनके लाखों में फैंस हैं, मेलियन्स में उनके वीडियो को देखा जा रहा था तो फिर सवाल ये कि जब मालती लाखों की कमाई कर रही थी तो फिर उल्दू ने सूसाइट क्यों किया पुलिस के पहुँचने से पहले ही मालती के पडिजनों ने शवब को फंदे से नीचे उतार दिया था मालती के माई के वालू ने उसके पती विश्णु जोहान पर हध्या का आरूप लगाया तो वही मालती और उसकी पती के बीट हमेशा लड़ाई की घटना के बाद भी बताई पतादें के दोनों के बीच वे मारपीट को लेकर मालती अपना ससुराल छोड़ कर माई के चली गई थी मालती के मौत के बाद, एक सोशल मीडिया पर वीडियो भी सामने आया जिसमें मालती चोहान काफी परिशान दिख रही ही यब वीडियो मालती चोहान के ओफिशल यूजुब चानल पर कड़ी चार महिने पहले अप्लोड किया था वीडियो में वो अपने बच्चे के साथ अपना दुख बता रही है वीडियो में मालती कहती है कि दोस्तो मेरा जीवन बरबाद हो गया मेरे अपने ही मुझे दोखा दे दिये हैं अब मेरी जिन्दगी में कुछ नहीं बचा है अब मुझे किसी से कोई मतलब नहीं है मेरी जिन्दगी में सिर्फ मैं और मेरा एक बच्चा है वही इसी बच्चे के सहारे मैं अपना जीवन बिता लूँगे माल्ती के मौत के बाद माल्ती के फैंस इस वीडियो के कॉमेंट बॉक्स में उसके पती को तरह तरह की बाते डिक रही है माल्ती चौहान के मौत का जिम्मदार आखर कौन? आखर क्यों इतनी फेमस यूट्यूबर ने मौत का उठाया कदम? क्यों किया सूसाई? मालती चौहान के मौत के बाद एक और जहां कई तरह के सवाल उठी है तो वही मालती चौहान के पडिवार से मिले पवन सिंग खुद पहुँचे भोजपुडी के पावर स्टार कहे जाने वाले पवन सिंग मालती चौहान के घर पर पहुँचे और उनके पड़ीवार वालों से मिले एक और जहाँ उन्होंने ये कहा कि मालती के